नमस्कार, आप सबका मेरा यूट्यूब चैनल palmistry healer में स्वागत है। टीचिंग palmistry के अंदर देखो, एक होता है बच्चा पाँचवीं में पढ़ रहा है, ठीक है, एक होता है बी ए कर रहा है या ग्रेजुएशन कर रहा है, एक होता है मास्टरी कर रहा है या पी एच डी कर रहा है। सब में पढ़ाई का स्टेटस अलग होता है ना, स्टैंडर्ड अलग होता है। ऐसे ही advance palmistry का स्टैंडर्ड अलग है। लेकिन ये advance palmistry है किन लोगों के लिए जो कुछ सीखना चाहते हैं। लेकिन ये सारे के सारे साइन एक नॉर्मल व्यक्ति के हाथ में होते हैं। अरे बाप रे, ये क्या मतलब हुआ? यानी हर व्यक्ति के हाथ में चिन्ह जो है वो अहमियत देते हैं, चिन्ह अहमियत देते हैं। आप समझ रहे हो? अब देखो एक साइन दिखाता हूं। सपोज मान के चलो ये लेफ्ट हैंड है, ठीक है। लेफ्ट हैंड पर आ, आपने क्या देखना है, इनका देखना है किसी का भी। ये सूर्य पर्वत है ना, ये सूर्य पर्वत है। अब ये रेखा इस पर टच करने की कोशिश कर रही है, यानी माइंड लाइन से हार्ट लाइन की तरफ टच कर रही है, और इस रेखा का संबंध इसके साथ है। समझते रहो। तो यानी अभी यहां ही कोई एक्टिविटी होने वाली है। इस एक्टिविटी को पकड़ो, पहले पहले दिमाग लगाओ ये एक्टिविटी कौन सी है। यानी इस एक्टिविटी का संबंध इसके साथ है, इसमें ये ट्रायंगल बना हुआ है, ये ट्रायंगल बेफालतू का बना है। ये चीज समझाना चाह रहा था, जिसके लिए मैंने ये लिया, ये साइन। ये देखो, ये साइन क्या है। देखो ये एक शादी है, शादी यहां पर हुई है, ऐसे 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 कट का निशान, ये ट्रायंगल बनाया था। ऐसे में विचार ही नहीं मिलेंगे किसी के। अब ये तो यहां ट्रायंगल बन गया, यानी ये यहां इसके बाद ट्रायंगल नहीं होता तो मैं शादी नहीं करवाने देता, यानी शादी तो होगी। इसका मतलब है शादी तो होगी, क्योंकि यही रेखा इन पर आगे आकर, ये देखो ये ट्रायंगल्स बना रखे हैं, तो it means ये तो डायरेक्टली तो नहीं टच होना चाह रही ना, इसने तो यहां पर ही ट्रायंगल बनाकर कह दिया इस रेखा पर टच होने के लिए। पहला आपको देखना है कि विचार नहीं मिलेंगे पति पत्नी के, विचार नहीं मिलेंगे, ठीक है, समझते रहो। अब मुद्दा ये आता है, ऐसे हाथों में मैं चीजों को थोड़ा सा यहीं दिखाता हूं आपको समझ आए कुछ। ये जो एक साइन है, चलो आपको ए बी सी नहीं आती, ये तो साइन पता है ना कि ये दिक्कत देगा, लेकिन ये जो दिक्कत है तो ध्यान से समझो, इनके ऊपर ट्रायंगल बने हुए हैं, ये एक तरक्की की रेखा है, यानी ये एक बिजनेस है। अगर सपोज इसके ऊपर इसके ऊपर कोई आठ घूमता हुआ दिख लो, जैसे ये दिख रहा है, तो ये इसका संबंध इसके साथ हो जाता है, यानी ये बिजनेस है जो विदेश से रिलेटेड है।
विदेश से रिलेटेड है, समझते रहना। विदेश को कैसे पकड़ते हैं सर? माइंड लाइन और हार्ट लाइन के बीच में, तो माइंड लाइन और हार्ट लाइन के बीच में ये रेखा आ रही है ना, जिसका संबंध हार्ट लाइन का मतलब इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से है। तो इकतीस साल पर यहां ये मुसीबत है, एक्चुअल में मुसीबत है ये, लेकिन काम बढ़ाया, यानी यही कंपनी है और यहीं पर आप ट्रैवलिंग करिए, लॉस उठाना पड़ेगा। ये फॉर्मूला हो गया, समझते रहो ये फॉर्मूला। अच्छा, ये फार्मूलों के क्या मतलब है? जब ट्रायंगल बने हुए हैं, दो रेखा आ चुकी है, ये तो यहां तो ट्रायंगल बन चुके हैं लेकिन यहां रेखा आ चुकी है, यानी ये एक प्रॉपर्टी होगी। अब देखना, ये जो प्रॉपर्टी है ये काम है, ये काम को बढ़ाना है। ये क्या है, इनका मतलब क्या समझो कि यहां पर जो प्रॉपर्टी होगी वो बैंक में मर्ज हो जाएगी, बैंक में मर्ज हो जाएगी और आगे जाकर ये क्या है कि ये फंसने वाले हैं, ये लोग फंसने वाले हैं। तो आप क्या करो, ऐसे व्यक्ति, ऐसे में ये वाला साइन प्रॉपर्टी का होता है, ये जो साइन आया है इनके सास ससुर से रिलेटेड है, खर्चे, बीमारी, ये कट का निशान लगाया, यानी एक प्रॉपर्टी सास ससुर के पास भी होगी और जो कि वहां पर बिकेगी या उसका हिस्सा होगा, और बैंक वाली प्रॉपर्टी भी मर्ज होकर आपके चली जाएगी हाथ से। तो बेटर है कि इनका मतलब को आप क्या करो, अपना बैंक से निकाल लो। अगर सपोज मान के चलो, ऐसे समझते हैं, देखो बत्तीस से तैंतीस साल के बीच में कोई चीज शुरू करना, ठीक है, ये है इनका काम, ये है बैंकिंग, ये है काम को बढ़ाना, ये काम को बढ़ाना मत बढ़ाइए। छत्तीस पर आइसलैंड, दिक्कतें, सास ससुर, पुश्तैनी होता है ना, ऐसा साइन पुश्तैनी से रिलेटेड होता है ना, दिक्कत, प्रॉपर्टी, यहाँ पर उसका हिस्सा लेना पड़ेगा, नहीं तो ये भी बैंक में चली जाएगी। तो आप तो कोई स्टेप ही नहीं उठाना चाह रहे, आप सोच रहे हो मेरी प्रॉपर्टी जो बड़ी वाली है बैंक में जो है, हम अपने बिजनेस को बढ़ाते हैं, गलत कर रहे हो। यहाँ अपनी प्रॉपर्टी को निकाल लो, निकाल लो। इसका मतलब ये है, इनका मतलब बता देना, इस रेखाओं के मतलब समझा दो, इनका क्या मतलब है। देखो समझो, ये जो ये क्या बना है, कुछ करना है, कुछ करना है, कुछ करना है, ये तीन काम पकड़े हुए हैं इन्होंने, ये तीन काम पकड़े हैं, इनमें से एक काम बंद हो जाएगा उनतीस साल तक, फिर ये दूसरा बड़ी एक दुकान देखेंगे। इन्होंने पहले ये प्लम्बिंग का काम और ये काम, तीन काम पकड़े थे, फिर इनमें से दो रह गए, ये देखो, फिर एक दुकान बंद करी, मैंने कहा बड़ी दुकान देखी थी आपने, हाँ मोबाइल की बड़ी देखी थी। अब देखो ये जो साइन आया है ना, ये वाला साइन, यही साइन है, कोई रिश्तेदार है, ये लाभ मिला देगा। ये देखो, ये लाभ मिल जाएगा। इस रेखा का मतलब है यहां पर ट्रायंगल बन गए, अब इस व्यक्ति के नाम पर ये चीज आ जाएगी। स्कूल आ गया, इसके इनके रिश्तेदार की डेथ हो गई और उनको ये हैंडओवर मिल गया। अब ये क्वेश्चन आया था कि मैं एक और स्कूल खोलना चाहता हूं, ये लोन है, लोन में दिक्कत आ रही थी, ये इस समय मेरे पास हाथ आया है। मैंने कहा आपने तो माइंड बना रखा है कि आपका आप लोन जैसे ही लोगे वैसे ही आप एक नया स्कूल ले लोगे, ये नया स्कूल आ जाएगा। ये विदेश की रेखा है। तो आप साइन को पकड़ो, मुद्दा क्या है, साइन को पकड़ो, हर साल की एक्टिविटी को पकड़ो। अब देखो लाभ मिला, देखो ये लाभ है ना, लाभ मिल गया ना। अब देखो ये लाभ मिला तो यहां पर ट्रायंगल्स पे ट्रायंगल्स बने हुए हैं, इनका संबंध इनके साथ है। अगर सपोज पिता की या माता की प्रॉपर्टी है जिसमें भाई बहन बहुत ज्यादा हैं, उन्हें कुछ हो रहा है और लड़ाइयां हो रही हैं, तो कैसा साइन बनेगा दिखाऊं? ये देखो, ये एक प्रॉपर्टी थी, ये प्रॉपर्टी थी, यहाँ साइन कैसे बना था मैं बता देता हूँ। एक ऐसे साइन, ऐसे साइन, ये कट का निशान। तो यानी आपके मायके की प्रॉपर्टी एक जिसमें पिताजी को कुछ होगा उनके नाम से होगा, तो health problem, health don't do it. यानी आप क्या करोगे कि वो प्रॉपर्टी आपकी बहनों से कोई लड़ाई झगड़े होंगे, आपने क्या करना है, पति को दे देना है, पति ने बिजनेस में लगा देनी है, नुकसान हो जाना है। ये विदेश की रेखा है, विदेश जाओगे उसमें दिक्कत आएगी। तो ये गलत हो रहा है ना, गलत होगा ना। देखो ये साइन था, ये छुटकू सा साइन, ये छुटकू सा साइन है ना, प्रॉपर्टी डॉट दिक्कत दिक्कत, यानी क्या करा आपने, क्या करा वहां से तो एक लड़ झगड़ के ली प्रॉपर्टी को, और उसके बाद जो है आपने पति को दे दी। मत करो। छोटा सा साइन, छोटा सा साइन। ये साइन कैसे बना था, यूं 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 डॉट दिक्कत, यानी आपने प्रॉपर्टी लड़ कर ली, इसलिए ये कट का निशान है, ये कट का निशान है। बहनों से लड़ कर ली, उसमें से हिस्सा मिला, ये वाले प्रॉपर्टी को आपके हस्बैंड गल्प कर गए, बिजनेस में लगा गए, ये है। तो साइनों को पकड़ो, साइनों को पकड़ो। अब अभी एक वीडियो आया था कि तीन महीने शादी को हुए और देहांत हो गया, मेरी दूसरी शादी कब होगी, किसी चैनल में वो मछली वाले अंकल ने बताया ही नहीं कुछ भी।
बताया ही नहीं। याद करो मैंने क्या कहा था कि बच्चा उस आ, फीमेल को होने वाला है और बच्चा जैसे ही होगा मां मर जाएगी। ये बात नहीं बताई थी उस व्यक्ति ने, उसने कुछ नहीं बताया था। ये मैंने कहा था कि प्रेग्नेंट है और और यहां पर मुझे ये एक लग रहा है कि बचेगी नहीं। कह रहा सर लग तो मुझे भी रहा है। मैंने कहा ससुराल भेज दो, वो वीडियो देख लेना, तो वहां पता लग जाता है। ये सब advance palmistry है, बिना इसके नहीं समझ आएगा कि हाथ क्या कहना चाह रहा है। आप तो बस इन्हीं चक्करों में रहोगे कि अरे ये एक रेखा यहाँ से निकल गई है, तरक्की की रेखा है, ये इसका संबंध जो है हमारा अंदर से है, ये हमारी प्रॉपर्टी होगी, इनका संबंध इसके साथ है, ये विदेश से रिलेटेड होगा। ये नहीं देख रहे कि घाटे होंगे, ये नहीं देख रहे घाटे होंगे। ये रेखा नीचे आई है, इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से आई है, इसका संबंध पिता के साथ होगा। ये वाली रेखा जो है गुरु के साथ चल रही है, ये देखो गुरु के साथ चल रही है, इनका संबंध पिता से होगा। ये नहीं देख रहे आप। मुश्किल होती है advance palmistry, मुश्किल होती है। चिन्हों को पकड़ो, चिन्हों को पकड़ो। अब ये देखो, मैं यहां पर ये नहीं बोला, यहां पर ये नहीं बोला किसी के एक हाथ में यही साइन ऐसे ऐसे दो बने हुए थे। मैंने कहा ये शेयर मार्केट है, क्योंकि उनका संबंध हृदय रेखा के पास चल रहा था। ये संबंध जो है ये चल रहा है लाइफलाइन और माइंड लाइन के पास चल रहा है, वो माइंड लाइन से ऊपर चल रहा था। मैंने कहा यार यहाँ तो ये विदेश है, ये कोई आपके शेयर है, इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से है, ये चीज़ें ऊपर ऊपर चल रही थी। अभी एक फीमेल का हाथ दिखाता हूं। अब राइट हैंड में माइंड लाइन के नीचे ये बनने का क्या मतलब है? इसका एक मतलब है, समझते रहो। ये देखो, ये क्या थी, एक बड़ी प्रॉपर्टी थी, एक बड़ी प्रॉपर्टी किसी के साथ मर्ज होकर ली जाएगी। ये पहले ही बता रही है बिकेगी। आप तीस से इकतीस में आप ये माइंड लाइन के नीचे क्यों आया, अपना दिमाग लगाते हैं ना। अरे वो सुनो मेरे मायके में भी है, वो लोग इकट्ठा कुछ कर लें हम लोग, अच्छा अच्छा अच्छा, तो पति ने भी पैसा लगाया, आपने भी लगाया, ठीक है, उन्होंने भी लगाया और आपने प्रॉपर्टी परचेस कर ली। समझते रहो। तो मैं यहाँ पर कह रहा था मैडम ये माइंड लाइन के नीचे आया है, इसका संबंध है कि एक बड़ी प्रॉपर्टी होगी, इसमें ये साझे में होगी। अरे सर पहले याद नहीं आया था मुझे, यहाँ पर मेरे मेरे और मेरे भाई ने मिलकर जो है हम लोगों ने, वो मेरे नाम पर थी, मेरे हस्बैंड ने और ये सारी चीज़ें करी थी। यहाँ पर ये क्या पार्टनरशिप चल रही है इन लोगों की। तो आप ये देखो, ये साइन का मतलब है बिकेगी, ये पहले ही कट का निशान आ गया, ये बिकेगी।
तो ये माइंड लाइन के नीचे बना था। उल्टा ट्रायंगल का मतलब है डॉक्यूमेंटेशन। अगर यही उल्टा ट्रायंगल अच्छा नहीं है, ऐसे ऐसे है, ऐसे ऐसे है, ये बना है, तो यहां पर आप गोल्ड बेचोगे, एफ डी तोड़ोगे, एल आई सी तोड़ोगे, ये है। अगर ये रेखा ऐसे चल रही है, ये डार्क है, ऐसे ऐसे हो रही है, आप किसी का लोन चुका रहे हो, ये लोन की रेखा है। कितने मतलब चेंज हो रहे हैं, कितने मतलब चेंज होते हैं। बीमार, ससुराल में कोई, तो आप साइनों को पकड़ोगे तब समझ आएगा कि ये हाथ कहते क्या है। ये माइंड लाइन के नीचे आया हुआ था साइन। माइंड लाइन का क्या मतलब, राइट हैंड में जब भी हाथ देखोगे ना, किसी की जॉब देखते हो या कुछ देखते हो, तो माइंड लाइन के आसपास देखना, वो माइंड से जॉब को बचा रहा होता है या काम कर रहा होता है, तो वहां पकड़ते हैं, उसके आसपास के चिन्ह को पकड़ते हैं। राइट हैंड में इस तरीके से चलते हैं। मुश्किल है palmistry ये, मैं कंफ्यूजन पैदा नहीं करना चाह रहा, मैं तो चिन्हों को बता रहा हूं। हर हाथ में अलग चिन्ह आएगा, हर हाथ में अलग चिन्ह आएगा, आ ही नहीं सकता है। ये क्या है, इनके ससुराल पक्ष में खत्म होने वाले हैं ये लोग, इनमें से कोई सास ससुर एक यहां खत्म होंगे, लो उनके उन क्या है, उनके नाम पर कुछ ना कुछ होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक कीजिएगा, कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।